दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से पता कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से मात्र दो मिनट में कि आपके आधार कार्ड में कौन सा mobile number link है, या फिर आप ये भी पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कोई भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है। क्योंकि दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम लोगों को अपने आधार कार्ड से कोई भी बैंक अकाउंट ओपन करवाना हो या फिर बहुत से काम ऐसे पड़ते हैं जिसमें हमें अपने आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होता है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन दोस्तों, हमें पता ही नहीं चल पाता है कि हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर कौन सा लिंक है। सो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप मात्र दो मिनट के अंदर पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है या फिर आपके आधार कार्ड में कोई भी मोबाइल नंबर लिंक है या फिर नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है UIDAI। जैसे ही आप टाइप करेंगे इसके बाद जो फर्स्ट नंबर पर वेबसाइट दिखाई देगी यहाँ पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है। लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद आप आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आपको आना है और एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा आधार सर्विसेज, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें कि सबसे ऊपर ही आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वेरीफाई आधार, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर जो पुराना तरीका था वो चेंज हो चुका है, यहाँ पर थोड़ा सा न्यू तरीका यहाँ पर आ चुका है। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है, कुछ नीचे की साइड में आएंगे और काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपको एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा चेक आधार वैलिडिटी। तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर करना है और इसके बाद ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है इसे सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देंगे। बाय चांस अगर आपको ये समझ में नहीं आता है तो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है तो ये चेंज हो जाएगा। आधार नंबर और कैप्चा कोड को फिल करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी डिटेल आपकी आ चुकी है। सबसे पहले यहाँ पर एज, इसके बाद जेंडर, यहाँ पर आपकी स्टेट का नाम आ जाएगा और इसके बाद मोबाइल नंबर के सेक्शन में आप देख सकते हैं जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा उस मोबाइल नंबर के लास्ट के थ्री डिजिट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और इससे आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। यहाँ पर दोस्तों पूरा मोबाइल नंबर इसलिए नहीं देते हैं कुछ सिक्योरिटी रीजन की वजह से, तो आप इस तरह से पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। और अगर आपके आधार में कोई सा भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो यहाँ पर मोबाइल नंबर के सेक्शन में आपको कोई भी मोबाइल नंबर देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से सिर्फ दो मिनट के अंदर पता लगा सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है या फिर आपके आधार कार्ड में कोई भी मोबाइल नंबर लिंक है या फिर नहीं है।